जै शेकिष्णा दोस्तो रादे रादे हैं मेरे चैनल लंगी से हम आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तो आज हम तीन नमबर के ठापकुजी के लिए इन दोनों फैब्रिक में से ही दू पट्टे हमने कट किये हैं इन दनों में से यह ड्रेस बनाएंगे ड्रेस बहुत ही शांदार होगी और कॉटन की होगी मुझे उमीद है आपको जरूर पसंद आएगी तो चलिए ड्रस बनाना स्टार्ट करते हैं दोस्तों यह सबसे पहले हमने यह लहरिया वाला फैब्रिक लिया है साथी मैंने आरकंड मैं पलक मतलff लरता रखेंगे और उल्टा रखने के बाद सलाई करेंगे उल्टा रखने के बाद पलट देंगे, अब कि नारे किनारे आरे नाशना जाए डस आचारी cm लगा देंगे लेकिन मैं जप्री गुटा लगा देती हूं दोनों सइड से अंदर मोडू देंगे प्लेट्स डालेंगे प्लेट्स दिंखिए पल्कुल पास पास हमें महीन महीन प्लेट्स डालनी है और ये प्लेट्स हमें 4.5-5 इंच के अंदर डालनी है तो ये 4.5-4 इंच में लगवा हम प्लेट्स डाल करके तियार कर लें ये देखिए बिल्कुल गोल घेर हमारा बन गया है अब इसका नेफा लगा लेते हैं अची चौड़ी नेफी के लिए लिए पट्टी हमने और उल्टी साइड से इसे टक करेंगे इसको मोड़ेंगे अंदर की तरफ मोड़ने के बाद डूरी को रखके पलट करके इसलाई लगाएंगे यहां पर पूरी गुलाई में गेर हमारा बन गया अब एक गेर और बनाना है यह हमारा एक गेर बनाया दूर्सा गेर हमें भी और बनाना है तो इस गेर के लिए हमने यह प्रिंटेट फैबरिक लिया दो इंची चोड़ा और यह हमने लिया है इस तरीके से यह पतला महीन महीन इसे यहां से मोड़ा यहां से मोड़ेंगे और तीसी साइट यह वाली तीनो साइट से पहले इसे मोड़ो लेते हैं किनारे यह गोट लगालेंगे आप ना लगाना चाहाएं ना लगा वेकिन मुझे यह गोटा लगाने से पुस राक में पता नी क्यूँ अच्छा लगता है इसलिए यह गोटे को यह बहुत करती हूं तो आप बिना गोटे के बनाना चाहिए जो बिना गोटे की भी नहीं अब इसमें हम प्लेट्स डाल करके घेर तयार करेंगे और घेर वही हमें लगबग साड़ी चार इंच के अंदर ये घेर हमें डाल करके तयार कर ले रहा है तो ये कर लेते हैं अब हमें चोली कट करेंगे चोली के लिए हमने दो इंची चोड़ा और पांच इंची लंबा हमने फैब्रीक लिया है साथी अस्तर भी कट किया है को हम किस तरीके से कट करेंगे ये देखे ये दो इंच है यहाँ पर हाफ पर इसके निशान लगाएंगे यानि एक इंच पर निशान लगाया हमने और साथी यहाँ पर हमें आधा इंच पर निशान लगाना है यह आधा इंच पर निशान लगाया और इस तरीके से इसे गोलाई में लेत हुए यहाँ से मिला देंगे और इसे कट कर देंगे और कट करने के बाद इसे उल्टा रखेंगे उल्टा रखने के बाद यहां से यहां तक यहां से यहां तक सिल करके इसे पलट लेंगे अस्तर को हम चोली की शेप में ही कट कर देंगे साथी यहां पर हलके से कट लगा देंगे ताकि पलटें तो जोलना आए इसे पलट देते हैं यहाँ पर पहले लगा देते हैं उसकी बाद में यहां से लेकर की यहां तर गोटा लगा देंगे किनारी किनारी गोटा लगा देते हैं अब इस घेर को इस चोली के साथ अटेच कर लेंगे अब यह और इभी पट्टी हमने कट की है और इभी पट्टी को इस तरीके से डबल करेंगे और डबल करके सिलाई लगाने और लगबख सेंटर तक आ जाएंगे तब इसे उल्टी साइट से इसको भी हम सिलाई में ले लेंगे चोली को भी दूसरी साइड से इस तरीके से मूरेंगे और मूरने की बाद जो फोल्डिंग वाली साइड है उसको उपर रखेंगे प्रेसल्स लगाएंगे अब इसमें हमें यहां पर पीछे बांदने के लिए इसे कवर करने के लिए आप जहें तो वैल्क्रो लगा सकते हैं लेकिन मैं इस तरीके से ओवरलैप करके जितनी हमें ठापकुर्जी की कमर है उतनी कमर रखेंगे और यहां पर टिच बटन लगा एक पीस हम यहां लगाएंगे एक पीस यहां लगाएंगे तो इस तरीके से इसे हम बंद कर देंगे तो यह भी टक कर लेते हैं पहले दो घेर हमारे बन गए हैं एक घेर हमारा यह हो गया एक घेर हमारा यह हो गया चोली के साथ मैं अब पहले पगड़ी बना लेते हैं इसक पतला वाला गोटा लगा दिया है और यह बेस हमने बना लिया है क्योंकि बेस हम क्या एकटे बना करके रखते हैं जब जिस साइज की पगड़ी की हमें जरूरत होती है उस साइज की हम बना लेते हैं गोटा हमें नीचे लेना है इस साइड हम गोटा लेंगे हमारा पगड़ी का बेस बन करके तैयार हो गया अब इसमें हम कलगी लगा लेंगे साथी एक कलगी हमने ये प्रिंटेट फैब्रेक की भी बनाई है इसको हम इदर साइड से लगा देंगे इस बहुत प्यारी से पगड़ी बन गई चोटी से चली ठाकुजी को पहना करके दिखाते हैं यह दिखिए तीन नमर की छोटू से हमारे काना जी है लड़ु गोपाल जी है इनको ये ड्रेस हमें पहनानी है किस तरीके से पहनाएंगे बहुत ही प्यारी सी ड्रेस है दोस्तों मैं आपको कहूंगी आप एक बार जरूर ये बनाना अपने लड़ु को पाल जी के लिए यहां पर मैंने अभी लटकन मैसे लगा ही नहीं है लेकिन आप लटकन लगा लेना और ये आगे इस तरीके से आजाएंगी तो बहुत ही प्यारी लगेंगे आप इसमें लटकन भी लगा सकते हैं तरसल्स भी लगा सकते हैं बहुत ही सुन्दर लगेंगे और अब देखिए ये चोली हम कैसे पैनाएंगे इस तरीके से आप चाहिए तो इसकी जगह पर वेल्क्रो लगा सकते हैं मैंने टिच बटन लगाया है तेकि मुझे वेल्क्रो थोड़ी सी में कम मेना यूज करती हूँ क्योंकि वेल्क्रो से बाकी जो कपड़ों मेना कई भर होते हम कपड़े रखते हैं तो उनके साथ मन के धागे खिचने हैं इद दिखी बहुत ही प्यारी से ड्रैस बनी है दोस्तो बहुत ही खुपसूरत लग रही है तो मुझे उमीद है आप लोगों की शिकायतत थोड़ी दूर हो रही होंगी कि मैंम छोटी ड्रैस नहीं शिखाते हूँ आप बड़ी बड़ी ड्रैस इसी बनाना सिखाते हो 5 जो जीरो से लेकर के एक दो नंबर तीन नंबर तक के हैं तो दोस्तों आपकी ये शिकायत है मुर्जे लग रहा है दीरे-दीरे कम हो रही होंगी और हाँ एक हमारा ये वाटसेप चैनल है लर्निंग विस्सिया इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है साथी एक हमारा द्रेस वाले ろ ड्रेस वाला ग्रुरुप है जिसमें हम लद्डु कोपल की ड्रेसि चैनल है लड़कोपल की ड्रेसिस वी सीट करते उनका मटिर्यल भी मसे अर् शेल करते तो और उसका भी लिंक हमने ऊपैर्टिस्क्रिप्शन में दिया हुआँ है तो वहां से उस ल आदे रादे